नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा यकृत शोथ या फिर यकृत विषमता का आयुर्वेदिक इलाज किस तरह से करें। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबा के आप सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, आपका धन्यवाद करता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो से लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको दवाइयों के नाम बताता हूँ, कॉपी पेन उठा लीजिए। हर दवाई को मैं तीन बार रिपीट करूँगा ताकि आप आसानी से लिख सकें। तो इसके लिए चाहिए हमें सर्वकल्प क्वाथ 200 ग्राम, सर्वकल्प क्वाथ 200 ग्राम, सर्वकल्प क्वाथ 200 ग्राम, कायाकल्प क्वाथ 100 ग्राम, कायाकल्प क्वाथ 100 ग्राम, कायाकल्प क्वाथ 100 ग्राम। दोनों औषधि को मिलाकर एक चम्मच लगभग पाँच से सात ग्राम की मात्रा लेकर चांद चार सौ मिलीलीटर पानी में पकाएं और जब 100 मिलीलीटर शेष रह जाए तो छान कर सुबह और शाम खाली पेट पिएं। तो खाली पेट आपको लेना है 100 ग्राम सुबह और शाम। प्रवाल पंचामृत 10 ग्राम, प्रवाल पंचामृत 10 ग्राम, प्रवाल पंचामृत 10 ग्राम, काशिस भस्म 5 ग्राम, काशिस भस्म 5 ग्राम, काशिस भस्म 5 ग्राम, गिलोय सत 10 ग्राम, गिलोय सत 10 ग्राम, गिलोय सत 10 ग्राम, स्वर्णमाक्षी भस्म 5 ग्राम, स्वर्णमाक्षी भस्म 5 ग्राम, स्वर्णमाक्षी भस्म 5 ग्राम, स्वर्ण वसंत मालती रस 2 ग्राम, स्वर्ण वसंत मालती रस 2 ग्राम, स्वर्ण वसंत मालती रस 2 ग्राम। सभी औषधियों को मिलाकर 60 पुड़िया बनाएं। प्रातः नाश्ते एवं रात्रि को भोजन से आधा घंटा पहले जल या फिर शहद के साथ ले सकते हैं, या तो पानी के साथ ले सकते हैं, या फिर शहद मिल जाए तो शहद के साथ, जो आपको उचित लगे उसके साथ ले सकते हैं आप। आपको 60 पुड़िया बनाना ध्यान रखें आप। उदरामृत वटी 60 ग्राम, उदरामृत वटी 60 ग्राम, उदरामृत वटी 60 ग्राम, आरोग्यवर्धनीय वटी 40 ग्राम, आरोग्यवर्धनीय वटी 40 ग्राम, आरोग्यवर्धनीय वटी 40 ग्राम।
पुनर्वादी मंडूर 40 ग्राम, पुनर्वादी मंडूर 40 ग्राम, पुनर्वादी मंडूर 40 ग्राम। तीनों से एक एक गोली दिन में तीन बार, प्रातः नाश्ते और दोपहर भोजन एवं साय भोजन के आधा घंटे बाद गुनगुने पानी से लेना है आपको। तीन बार लेना है तो गुनगुने पानी से लेना है, वो भी भोजन के आधे घंटे बाद लेना है आपको। टोटला क्वाथ 300 ग्राम, टोटला क्वाथ 300 ग्राम, टोटला क्वाथ 300 ग्राम। दो चम्मच औषधि को रात को मिट्टी के बर्तन में एक कप पानी में भिगो दें। प्रातः मसल कर छान कर खाली पेट पी लें। तो दोस्तों इस तरह से कर सकते हैं। फिर से एक बार बता देता हूँ, दो चम्मच औषधि को रात को एक मिट्टी के बर्तन में एक कप पानी के साथ भिगो दें। प्रातः सुबह इसे मसल कर छान कर पी लें। तो ये है सब दवाइयाँ, किस तरह से लेना मैंने आपको बताया। दोस्तों अगर कुछ पूछना चाहे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि कोई भी दवाई अपनी मर्ज़ी से ना लें, डॉक्टरी सलाह से लें। हमेशा मैं आपको कहता हूँ, क्योंकि हो सकता है आपकी उम्र बहुत कम हो या बहुत ज़्यादा हो। ज़्यादा होगी तो हैवी डोज लगेगा, कम होगी तो छोटा डोज लगेगा। तो इसको, इसके अलावा आपको कोई और बीमारी है तो और दवाइयाँ ऐड हो जाएगी। तो ये सब चीज़ें होती हैं, इसलिए आप ये सब दवाई कोई भी है, वैद्यराज या कोई जानकार डॉक्टर, उसके निर्देशानुसार लें तो निश्चित लाभ होगा। आयुर्वेदिक में कोई नुकसान नहीं होता। लेकिन आप चूँकि आप जो है दवाई इसलिए खा रहे हैं कि आप स्वस्थ हो जाएं तो आपका जो उपचार अच्छे से हो जाए, इसीलिए आपको डॉक्टर की ज़रूरत है। तो आप डॉक्टर के संपर्क में ज़रूर जाएं और फिर इसके बाद ये दवाई लें, निश्चित लाभ होगा। दोस्तों आयुर्वेदिक है, पूरी दुनिया इस बात को मानती है, आपको भी ज़रूर लाभ होगा। तो इसी के साथ आप मुझे इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।